नमस्कार बच्चों, कक्षा 10 एक्सरसाइज 9.1 का दूसरा प्रश्न हम करने जा रहे हैं। प्रश्न है, आंधी आने से एक पेड़ टूट जाता है और टूटा हुआ भाग इस तरह मुड़ जाता है कि पेड़ का शिखर जमीन को छूने लगता है और इसके साथ 30 डिग्री का कोण बनाता है। पेड़ के पाद बिंदु की दूरी जहां पेड़ का शिखर जमीन को छूता है 8 मीटर है। पेड़ की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। तो बच्चों आइए हम सबसे पहले इस प्रश्न को अच्छे से समझते हैं। बच्चों इसको समझने के लिए हमने झाड़ू के तीलों का प्रयोग किया है, तीलियों का प्रयोग किया है। देखिए मान लीजिए यह है धरती और इस पर यह एक पेड़ सीधा लगा हुआ है। तो हम यह मान लेते हैं कि यह बिल्कुल सीधा पेड़ है, इसलिए यह धरती के साथ यहां पर 90 डिग्री का कोण बनाएगा। इस जगह पर यह 90 डिग्री का कोण बनाएगा। ठीक है बच्चों, अब किसी दिन आंधी आई और यह पेड़ जो है आंधी की वजह से इस प्रकार से टूट गया और इसका यह जो ऊपरी सिरा था, यह जो ऊपरी सिरा था पेड़ का, यह इस प्रकार से टूटकर, ये तीलियां थोड़ी हल्की हैं इसलिए हिल रही हैं, इसको हम ऐसे फिक्स कर लेते हैं। तो यह जो है, यह इसका सिरा यहां से टूटकर और इस प्रकार से यह धरती से मिल गया। तो इससे क्या होगा बच्चों कि यह एक आपको समकोण त्रिभुज दिखाई देगा। आइए अब हम इसे, अभी नहीं, ये झाड़ू की तीलियां हैं थोड़ी सी हिल रही हैं इस प्रकार से, यह इस प्रकार से हमें एक समकोण त्रिभुज दिखाई देगा। आइए अब हम इसे चित्र के माध्यम से भी देखते हैं। तो बच्चों देखिए, मान लेते हैं कि यह ए बी पेड़ था और यह इस बिंदु से टूटा और यह ऊपर वाला जो पोर्शन है ये इस प्रकार से नीचे आकर यहां मिल गया। इस बिंदु को हम सी मान लेते हैं। यह 90 डिग्री का कोण यहां बन रहा है। ठीक है बच्चों, यह पूरा पेड़ हो गया। इस बिंदु से टूटा, इस बिंदु को मान लेते हैं हम डी। ठीक है बच्चों, तो आइए हमें जो प्रश्न में दिया है हम उसको अंकित करते हैं। पेड़ का शिखर जमीन को छूने लगता है और इसके साथ 30 डिग्री का कोण बनाता है। पेड़ का जो शिखर था ये, यह जमीन को यहां इस बिंदु पर छू रहा है और जमीन के साथ 30 डिग्री का कोण बनाता है। इसका मतलब ये आ गया 30 डिग्री। पेड़ के पाद बिंदु, यह पेड़ है, यह इसका पाद बिंदु है यानी इसका बॉटम है, की दूरी जहां पेड़ का शिखर जमीन को छूता है, यह, यह पाद बिंदु से यह बिंदु जहां यह जमीन को छू रहा है, यह जो दूरी है यह है 8 मीटर, यानी एसी आ गया 8 मीटर।
पेड़ की ऊंचाई ज्ञात करनी है, हमने पेड़ की पूरी ऊंचाई ज्ञात करनी है। बच्चों पेड़ की पूरी ऊंचाई ज्ञात करने के लिए सबसे पहले हम ये छोटा त्रिभुज लेंगे A D C, in triangle A D C. अब आप इसको ध्यान से देखिएगा, इसमें हमें कोण दिया गया है 30 डिग्री और हमें बेस दिया हुआ है 8 मीटर। ठीक है, तो टेन फार्मूला लगाते हैं क्योंकि बेस और परपेंडिकुलर वाला फार्मूला है टेन। टेन 30 डिग्री ये होगा परपेंडिकुलर बटा बेस, और परपेंडिकुलर है एडी बटा बेस है एसी। अब बच्चों जो टेन थर्टी है, हमने पिछली कक्षा में त्रिकोणमितीय अनुपात किए थे, वहां पे हमने पढ़ा था जो टेन थर्टी है वह होता है वन अपॉन रूट थ्री, एक बटा रूट तीन। आप इसको ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल में देख सकते हैं 8.2 एक्सरसाइज में। और एडी, एडी हमें नहीं पता, लेकिन एसी हमें पता है, एसी है 8 मीटर। अब हम इनको करेंगे बच्चों क्रॉस मल्टीप्लाई। ठीक है बच्चों, तो एडी गुना रूट तीन बराबर होगा 8 मीटर के, और यहां से एडी किसके बराबर होगा 8, रूट तीन इसके साथ गुना हो रहा है, उधर जाएगा तो भाग हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आठ बटा रूट तीन मीटर। ये आई है अभी एडी की ऊंचाई। ठीक है बच्चों, इसी प्रकार से हम इसी त्रिभुज में सीडी की भी ऊंचाई पता करेंगे। देखिए कैसे, सीडी है हाइपोटेन्यूज, एसी हमें दिया हुआ है बेस, तो हाइपोटेन्यूज और बेस वाला फार्मूला बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज होता है कॉस थीटा, तो कॉस 30 डिग्री बराबर होता है बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज। ठीक है बच्चों, बेस है एसी और हाइपोटेन्यूज है सीडी। ठीक है बच्चों, तो कॉस 30 की जो वैल्यू होती है बच्चों, ठीक है, वह होती है रूट थ्री बाई टू, और एसी जो है हमें दिया हुआ है 8 मीटर बटा सीडी हमें नहीं पता, तो हम इन्हें क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं। सीडी को रूट थ्री से गुना करेंगे तो आएगा सीडी गुना रूट थ्री बटा बराबर आठ गुना दो, आठ गुना दो हो जाएगा 16 मीटर। तो यहां से बच्चों सीडी आ जाएगा 16 मीटर, रूट तीन इसके साथ गुना हो रहा है, उधर जाके हो जाएगा भाग।
ठीक है बच्चों, अब आप ध्यान से देखिए बच्चों, हमें पता लगा एडी और सीडी। अब आप ध्यान से यदि आप प्रश्न को देखें तो सीडी क्या है? यह पेड़ का ऊपरी सिरा है और सीडी किसके बराबर होगा? जितना बीडी है, क्योंकि यह बीडी टुकड़ा ही टूटकर यहाँ नीचे मिला था, है ना बच्चों। ये पेड़ का ऊपरी भाग ही तो है जो यहाँ से टूटकर इस प्रकार से नीचे धरती से मिल गया था। तो बीडी जो है यह किसके बराबर होगा? सीडी के बराबर होगा। बीडी जो है यह सीडी के बराबर होगा, क्योंकि यही पेड़ का टूटा हुआ भाग है जो नीचे आके मिला था। तो इसका मतलब बीडी बराबर होगा सीडी के, और यह होगा सोलह बटा रूट तीन मीटर। अब बच्चों आप ध्यान से देखिए, हमें निकालनी है पेड़ की पूरी लंबाई, कुल लंबाई। पेड़ की कुल लंबाई कितनी है? ए से लेकर बी तक ये था ना पेड़ बेटा, तो ए बी बराबर होगा A D plus B D के। ए बी बराबर होगा A D plus B D, A D plus B D. तो देखिए ए डी कितना था, हमने अभी निकाला ए डी आठ बटा रूट तीन मीटर प्लस बी डी ये निकाला सोलह बटा रूट तीन मीटर। इन्हें हमें प्लस करना है। रूट तीन रूट तीन लघुत्तम हरे सेम है, इसलिए रूट तीन रूट तीन को रूट तीन से भाग किया, रूट एक, एक को आठ से गुना किया आठ मीटर, प्लस यहां है ए बी, ये भी है ए बी, प्लस रूट तीन को रूट तीन से भाग किया एक, एक को सोलह से गुना कर दिया सोलह मीटर। तो ये आ गया ए बी आ गया आठ प्लस सोलह चौबीस मीटर बटा रूट तीन। ये ए बी की लंबाई यानी कि पेड़ की लंबाई आ गई। लेकिन बच्चों आप देखिए कि यहां पर उत्तर में रूट तीन नीचे है और हमें पता है, हमने पिछली कक्षाओं में भी पढ़ा है कि कभी भी रूट वाली संख्या उत्तर में हर में नहीं होनी चाहिए, नीचे नहीं होनी चाहिए। तो हम क्या करते हैं बच्चों, इसका परिमेयकरण करते हैं। आशा करता हूं आपको परिमेयकरण याद होगा, एक बार फिर से देख लीजिए। यहां आया ए बी बराबर चौबीस बटा रूट तीन मीटर। तो बच्चों जब भी किसी हर में रूट हो तो जो भी रूट में लिखा है उसी को ऊपर भी गुना कर दो और नीचे भी गुना कर दो। यहां हर में रूट तीन था, रूट पांच होता तो ऊपर भी रूट पांच से और नीचे भी रूट पांच से गुना करते। हर में रूट सात होता तो ऊपर भी रूट सात से गुना करते, नीचे भी रूट सात से गुना करते। लेकिन अभी सिर्फ रूट तीन है, इसीलिए ऊपर भी रूट तीन से और नीचे भी रूट तीन से गुना किया। इससे क्या होता है बच्चों, देखो चौबीस मीटर गुना रूट तीन बटा नीचे हो जाएगा रूट तीन गुना रूट तीन। रूट तीन गुना रूट तीन होता है तीन, रूट दो गुना रूट दो दो, रूट पांच गुना रूट पांच पांच, इसी प्रकार से रूट तीन गुना रूट तीन तीन। अब यह तीन चौबीस से कट जाएगा, तीन अठे चौबीस, तो हमारे पास आ जाएगा ए बी बराबर, यहां से बचा आठ, यहां से बचा रूट तीन, आठ गुना रूट तीन आठ रूट तीन मीटर। यह आ गया ए बी। और ए बी क्या है बच्चों? ए बी क्या है? पेड़ की कुल ऊंचाई। ठीक है बच्चों, तो हम यहां लिखेंगे पेड़ की ऊंचाई बराबर आठ रूट तीन मीटर। तो बच्चों देखा आपने, इस प्रकार से हमने इस प्रश्न को हल किया है। तो इस प्रश्न को समझने के लिए हमने झाड़ू की तीलियों का भी प्रयोग किया, ठीक है। और आपको आशा करता हूं कि हमारे, हमारी यह मेहनत समझ आई होगी, सफल हुई होगी और आपको समझ आई होगी। तो इसमें हमने देखिए, हमने देखा कि एक पेड़ था, आंधी से ऊपर से टूटकर नीचे मिल गया, तो यह एक समकोण त्रिभुज बन गया। इस समकोण त्रिभुज में हमने त्रिकोणमितीय अनुपात लगाया, पहले टेन थर्टी लगाया जिससे कि हमें यह एडी इसका परपेंडिकुलर पता चला। फिर इसी त्रिभुज में हमने कॉस थर्टी लगाया, क्योंकि बच्चों एक भुजा दी हुई है ना, दूसरी भुजा निकालने के लिए हम त्रिकोणमितीय अनुपात लगा सकते हैं, ठीक है। तो कॉस थर्टी लगाने से हमें इसकी यह हाइपोटेन्यूज पता चला और हमें पता है कि यही जो है यह पेड़ का ऊपरी सिरा था, तो इसको और इसको हमने प्लस कर दिया और बाद में उसको परिमेयकरण कर दिया। आशा करता हूं इस वीडियो के माध्यम से आपको यह प्रश्न अच्छे से समझ आया होगा। यदि किसी भी स्टेप से आपको यह प्रश्न ना समझ आए तो आप वीडियो को पीछे जाकर थोड़ा सा एक बार फिर से दोबारा देख सकते हैं। तो आशा करता हूं आपको हमारा यह प्रयास समझ आया होगा। और यदि आप इस प्रश्नावली के अन्य प्रश्नों को समझना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके आप वहां पर अन्य प्रश्नों के वीडियोस भी देख सकते हैं। धन्यवाद बच्चों।